भाइयों और बहनों, Muzaffarpur और वैशाली के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए भी गंभीर प्रयास हम कर रहे हैं। सड़क, रेल और हवाई यातायात से जुड़े अनेक प्रोजेक्ट यहां चल रहे हैं। Pathai Airport भी जल्द ही आप सभी को नियमित सेवाएं देना शुरू कर देगा।
पताही हवाई अड्डे से उड़ान शुरू करने के लिए जमीन की मांग के बाद एक बार फिर से क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों की उम्मीदें भी बंध गई हैं। मंगलवार को कांटी से राजद विधायक Mohammad इसराइल मंसूरी ने नागरिक उड्डयन मंत्री Jyotiraditya Scindia से दिल्ली में मुलाकात की। उड़ान शुरू करने के लिए किए जा रहे प्रयास को लेकर मंत्री को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि Muzaffarpur उत्तर बिहार का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र है। यहां से उड़ान शुरू होने पर Muzaffarpur जिले के साथ ही वैशाली, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सारण, सिवान तक के लोगों के लिए आवागमन सुगम हो जाएगा। 2019 के लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इसकी घोषणा की थी। इस बीच केंद्रीय मंत्री की ओर प्रयास शुरू किए जाने से उम्मीद बढ़ गई है। विधायक ने कहा कि केंद्रीय मंत्री ने जल्द कार्रवाई करने का भरोसा दिया है।
Muzaffarpur में सियासत गरमाई हुई है। मुद्दा है Pathai Airport. बीते दिन कांटी से आरजेडी के विधायक इसराइल मंसूरी ने केंद्रीय उड्डयन मंत्री Jyotiraditya Scindia से मिलकर के सभी विराम पे ब्रेकर लगा दिया है। अब कहना यह है कि Pathai Airport क्या चालू होगा, क्या वाकई में चालू होगा? स्थानीय जनप्रतिनिधि हैं, विधायक, पूर्व मंत्री रह चुके हैं, सुरेश शर्मा ने भी कहा था कि जो है यहाँ से प्लेन उड़ेगी। सांसद महोदय ने दरभंगा airport के लिए भी सिग्नेचर कर दिया था। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या एक विपक्षी दल के विधायक के प्रयास Pathai Airport को उड़ान भरने में रंग लाएगी। खुद बात करने के लिए हमारे साथ कांटी के विधायक इसराइल मंसूरी है। हम इनसे जानेंगे कि क्या बातचीत हुई Jyotiraditya Scindia से और क्या आश्वासन मिला। सबसे पहले विधायक जी, Muzaffarpur Now में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
सवाल के साथ शुरुआत करेंगे कि Pathai Airport क्या आश्वासन, प्लेन उड़ान भरेगी?
देखिए, Pathai Airport के जहां तक मामला है वो हमारा सेंटिमेंट्स जुड़ाव है, क्योंकि हम लोग जब बच्चे थे तो उस ग्राउंड को देखने जाते थे, खेलने जाते थे, साइकिल सीखने जाते थे उसी ग्राउंड में। और हम उस समय उस समय पीला वाला जहाज गिरता था, हेलीकॉप्टर भी तो बराबर बहुत कुछ लोग आते थे, गण्यमान्य लोग, राज्य के मुख्यमंत्री हो, कोई मंत्री हो, राज्यपाल हो, विशिष्ट लोग आते थे। तो हेलीकॉप्टर की आवाज सुन करके, चूंकि हम एकदम पड़ोस में है, यानी उसकी जो चार दीवारी है उसके बगल में मेरा घर है, तो हम लोग देखते थे। आज तो हेलीकॉप्टर भी नहीं वहां गिर रही है।
चुनावी मैदान हो गया है, मात्र बन के रह गया है। और हम लोग एक समय में जहाज देखते थे, तो आज हम दिल में है कि हम बच्चे थे तो वहां जहाज उड़ते देखते थे, हमारा बच्चा भी वहां जहाज उड़ता देखे। और हमको वहां की जनता ने पहले प्रधान बनाने का काम किया, मुखिया बनाने का काम किया। आज संजोग से सबों का स्नेह आशीर्वाद और कांटी के सम्मानित मतदाता ने हमको एक जनप्रतिनिधि के रूप में विधायक बनाने का काम किया है। तो हमारी जवाबदेही भी है कि हम लोगों की आवाज बने, लोगों की आकांक्षाएं पर हम खड़ा हो। और ये तो मेरा पर्सनल मामला है, हमारे दिल में कसक है कि हमारे पंचायत में के में भी Airport चालू हो और यहाँ से देश और दुनिया में लोग जाने का काम।
बीते दिन ये सवाल आया था कि Jyotiraditya Scindia की तरफ से बिहार सरकार को पत्र आया था कि 475 एकड़ भूमि जो है अधिग्रहण करके Airport बनने के लिए दिया जाए। अब इस एक सवाल आ जाता है कि कुछ कुछ जनप्रतिनिधि कहते हैं कि यहाँ से छोटा प्लेन उड़ने के लिए जगह पर्याप्त है, फिर 475 एकड़ भूमि अधिग्रहण करना और छोटा प्लेन उड़ाना, क्या लगता है कि इस दोनों चीज कहाँ तक सफल हो पाएगा?
देखिए, इस संदर्भ में हमने नागरिक उड्डयन मंत्री Jyotiraditya Scindia जी से हमने कहा था, हमने अपनी बात रखा कि हमारे पंचायत में है और हम चाहते हैं कि आपका परिवार जो है से देश में सहयोग करने का काम किया है, उसी परिवार से आप हैं और हमको आशा है कि हमारी पीड़ा और वेदना को आप समझने का काम करेंगे। एक शब्द हम उनको बोले, अखबार के माध्यम से यह बातें आई थी कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा 475 एकड़ जमीन Muzaffarpur में अधिग्रहण करने की बात कही गई है, बिहार सरकार को चिट्ठी लिखा गया है। हमने उनको कहा कि अगर 475 एकड़ जमीन की और आवश्यकता है, अगर कुछ हमको बड़ा देना चाहते हैं Muzaffarpur के लिए, इसके लिए भी हम आपका आभार प्रकट करते हैं। लेकिन वर्तमान जो रनवे है, अब वर्तमान में जो उसका जो क्षेत्रफल है, उससे 40 सीट 60 सीट वाला जहाज की उड़ान हो जा सकती है। तो हमने उनको रिक्वेस्ट किया कि आप इधर उड़ान सेवा भी शुरू किया जाए छोटी जहाजों का, और उधर की भी प्रक्रिया चालू रहे, तो हमको लगता है कि ज्यादा बेहतर है। चूंकि Muzaffarpur पूरे बिहार में अगर हम मानते हैं तो एक व्यवसाय का ऐसा है कपड़े की, जो सूता पट्टी आपको बड़ा बाजार है और तमाम लोग सूरत से जुड़े हुए लोग हैं और कई राज्यों में यहां से कपड़ा का व्यवसाय होता है। बेला औद्योगिक क्षेत्र भी Muzaffarpur में है, उद्योग के मामले में भी बड़ी बड़ी कंपनियां भी आने की भी है और है भी बहुत सारी कंपनियां।
राष्ट्रीय लीची अनुसंधान भी यही है और यहाँ का जो लीची व्यापारी है और किसान है वो पटना airport से अपना माल एक्सपोर्ट करने जाते हैं, चाहे दरभंगा से विगत वर्षों में गए हैं। और मुजफ्फरपुर लीची के मामले में पूरे देश में एक नाम है, मुजफ्फरपुर को लीची के नाम से जाना जाता है। तो निश्चित तौर पर यहाँ अगर प्लेन उड़ती है, यहाँ से जहाज उड़ता है, तो हमारे लीची किसान भाई और व्यापारी भाई को भी तो बहुत सारे ऐसे दृष्टिकोण हैं। उसके बाद मुजफ्फरपुर के सटे सीतामढ़ी, शिवहर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, इन जिलाओं को भी सुगमता होगी अगर मुजफ्फरपुर से उड़ान भरी जाए। तो इन तमाम मुद्दों को हम बारीकी से रखते हुए नागरिक उड्डयन मंत्री जी को हमने अवगत कराया और अवगत कराने के बाद हम उनको कहा कि वर्तमान में हवाई जहाज सेवा शुरू की जाए, अगर ज्यादा दिक्कत है तो सप्ताह में कम से कम तीन दिन भी की जाए और ये भी प्रक्रिया चल रहा है। तो हमको एक बात बोले, बिहार सरकार से भी आप अधिग्रहण का, तो हमने कहा कि निश्चित तौर पर हम लोग भी जो बिहार सरकार से मिलने का काम करेंगे, जरूरत पड़ेगा माननीय मुख्यमंत्री जी से भी हम इस संदर्भ में मिलेंगे। लेकिन हमने उनको बोला कि आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए सर, डबल चूंकि एनडीए की गवर्नमेंट बिहार में भी है और हम आपके चैनल के माध्यम से कहना भी चाहेंगे कि हमारे वैशाली और मुजफ्फरपुर दोनों कंस्टिट्यूएंसी सटा हुआ है, जिला भी है और दोनों सांसद एनडीए के हैं और सरकार भी डबल इंजन की एनडीए की सरकार है। तो हम निश्चित तौर पर आशा और विश्वास रखते हैं कि जमीन अधिग्रहण अधिग्रहण की प्रक्रिया जल्द शुरू भी होगी और उड़ान सेवा भी शुरू हो, ये हम निश्चित तौर पर चाहेंगे।
आपने सांसद की बात की है तो एनडीए के ही सांसद है मुजफ्फरपुर से अजय निषाद। उन्होंने दरभंगा airport के लिए जब एक प्रतिनिधिमंडल प्रधानमंत्री से मिला था तो उन्होंने उसको, उसको दस्तखत किए हुए थे। क्या सोचते हैं?
देखिए, अब किस संदर्भ में किए थे हम ये ज्यादा नहीं बता पाएंगे, लेकिन मुजफ्फरपुर हवाई अड्डा चालू हो इसके लिए उनको भी प्रयास करना चाहिए। हम उनसे आशा और विश्वास रखते हैं।
प्रधानमंत्री ने रैली के दौरान Pathai Airport से ये घोषणा किए थे कि Pathai Airport को भी चालू किया जाएगा और मोतीपुर चीनी मिल का हम चाय पियेंगे। आज तक उस उनकी घोषणा पर कोई काम नहीं हो सका है।
प्रधानमंत्री जी पताही हवाई अड्डा चालू करने की बात अपने जनसभा में बोलकर गए थे, यह बात भी हम नागरिक उड्डयन मंत्री जी से अवगत कराया है और अपने पत्र में उस बात को भी हम इंगित किए हैं कि देश के प्रधानमंत्री ने वहां पर आश्वासन देकर के वहां की जनता को आए हैं, इसलिए वहां जल्द से जल्द उड़ान सेवा शुरू किया जाए।
राज्य सरकार के कार्यकलाप पे आते हैं थोड़ा। नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री है, क्या लगता है कि MUZAFFARPur AIRPORT शुरू करने में आज तक राज्य सरकार कहाँ तक सफल काम कुछ कर पाई है?
देखिए, हम चाहेंगे हम किसी पर दोषारोपण और क्रेडिट दो चीज हम इस मामले में नहीं लेना चाहते हैं।
एक सेकंड विधायक जी आपको रोकेंगे, क्रेडिट की आपने बात की है तो मुजफ्फरपुर के भी बहुत सारे लोग हैं जो क्रेडिट के, के लिए ज़्यादा, ऐसे ही चार सौ पचहत्तर एकड़ भूमि अधिग्रहण का बात हुआ तो ऐसी सांसद हो विधायक हो क्रेडिट के लिए लगातार फिर सोशल मीडिया पर पत्र साझा करके बोला कि ये मेरा प्रयास है।
देखिए, वही हम आपको बोल रहे थे, आप बिहार सरकार पर गए हैं, हम विपक्ष के विधायक हैं, आप बिहार सरकार का नाम लिए हैं तो हमने ये शब्द बोला है। हमको किसी का विरोध भी नहीं करना है, हमको किसी से शिकायत भी नहीं है और ना हमको इसमें क्रेडिट चाहिए। हम तमाम राजनीतिक दलों से, चाहे वो किसी संगठन के कार्यकर्ता हो, सामाजिक संगठन के कार्यकर्ता हो, राजनीतिक दल का कार्यकर्ता हो, चाहे विधायक और एमपी, चाहे जिस पार्टी को हो, हम तमाम लोगों से आग्रह करते हैं कि तमाम लोग सहयोग करें और पताही हवाई अड्डा से उड़ान भरे, यही हमारा मकसद है।
आगे इस पे और कोई काम भारत सरकार या बिहार सरकार नहीं करती है तो विपक्ष क्या विधायक हैं, क्या चेतावनी होगा आपको राज्य सरकार को?
निश्चित तौर पर चूंकि हवाई अड्डा का मामला हमसे हमारा सेंटिमेंट से जुड़ा हुआ मामला है, हम उस पंचायत के वासी हैं, हमारे विधानसभा क्षेत्र में आता है, तो निश्चित तौर पर जब तक पताही हवाई अड्डा चालू नहीं होता है, मेरा अनवरत प्रयास रह, जारी रहेगा और संघर्ष भी जारी रहेगा।
तो ये थे कांटी के विधायक इसराइल मंसूरी को आप सुन रहे थे। स्पष्ट रूप से Muzaffarpur Now भी लगातार आपको airport से जुड़ी हुई हर एक तथ्य को सामने ला रही है कि राजनीतिक एक अपनी जगह पे कायम है, राजनीतिक किसी को क्रेडिट लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर धरातल पे कुछ काम हो तो क्रेडिट जनता खुद ब खुद दे देती है। कैमरे के पीछे अविनाश है और Muzaffarpur Now आप देख रहे हैं।